हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, welcome back my channel Target Teacher Job. मैं Priyanka स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल टारगेट Teacher Job में। दोस्तों, आज हम बीएड प्रवेश परीक्षा से संबंधित हिंदी के 50 प्रश्नों को देखेंगे जो 2017 के हैं। तो आप भी देखिएगा आपके कितने क्वेश्चन सही होते हैं। तो चलिए देखते हैं इसमें क्वेश्चन नंबर 51 से लेके हम 100 तक के क्वेश्चन देखेंगे। तो यहाँ पर है 51 क्वेश्चन नंबर। वर्तमान हिंदी का प्रचलित रूप है अवधी, ब्रजभाषा, खड़ी बोली और देवनागरी। तो दोस्तों यहाँ पर 51 का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका सी, खड़ी बोली वर्तमान हिंदी का प्रचलित रूप है। क्वेश्चन नंबर 52 है, बघेली बोली का संबंध किस भाषा से है? राजस्थानी, पूर्वी हिंदी, बिहारी और पश्चिमी हिंदी। तो दोस्तों 52 का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा आपका बघेली बोली का संबंध किस उपभाषा से है? तो वो पूर्वी हिंदी से है। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 53 की तरफ। हिंदी वर्णमाला में व्यंजनों की संख्या है 32, 34, 33, 36। तो दोस्तों यहाँ पर 53 का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा हिंदी वर्णमाला में व्यंजनों की संख्या 33 है। क्वेश्चन नंबर 54 देखें, निम्नलिखित में कौन स्वर नहीं है? आ, उ, ए और ञ। तो दोस्तों ये आपको क्लियर है, ये आपका डी ऑप्शन सही हो जाएगा 54 का। दोस्तों अगर आपको यहाँ पर देखिए ये हिंदी वर्णमाला में व्यंजनों की संख्या, हिंदी वर्णमाला से रिलेटेड अल्प प्राण, महाप्राण, ये सब अगर आपको समझ में नहीं आता या कहीं भी कोई भी दिक्कत आती है हिंदी व्याकरण में, चाहे रस छंद, रस हो या अलंकार हो या फिर आपका संधि हो या समास हो, तो इन सब की वीडियो हमने बना रखी है, तो आपको इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो आप इससे हेल्प ले सकते हैं। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 55 की तरफ। साखी के रचयिता रस, रसखान, सूरदास, कबीरदास और रहीम। तो दोस्तों 55 का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा कबीरदास। क्वेश्चन नंबर 56 है, भ्रमर गीत के रचयिता सूरदास, घनानंद, विद्यापति और शिवा सिंह। तो दोस्तों 56 का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा आपका ए, सूरदास। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 57, हिंदी साहित्य में प्रयोगवाद के प्रवर्तक का नाम है निराला, अज्ञेय, पंत और जयशंकर प्रसाद। तो दोस्तों यहाँ पर हम देखेंगे 57 में तो निराला, पंत और जयशंकर ये क्या हैं? छायावादी कवि हैं, और अज्ञेय जो हैं ये प्रयोगवादी हैं। तो ये बी ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। अगर आपसे पूछे छायावादी कवियों के नाम तो प्रसाद, पंत, निराला और महादेवी वर्मा, ये चार प्रमुख नाम हैं, और प्रयोगवाद में अज्ञेय आते हैं। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 58 की तरफ। फणीश्वर नाथ रेणु किसके लेखक हैं? गबन, गोदान, गीतांजलि, मैला आंचल। तो दोस्तों ये भी आपका बिल्कुल क्लियर है, फणीश्वर नाथ रेणु हैं मैला आंचल के लेखक। क्वेश्चन नंबर 59 है, यद्यपि में प्रयुक्त शब्द संधि का नाम है आपका 59 क्वेश्चन नंबर।
गुण संधि, आयाद संधि, यण संधि और दीर्घ संधि। तो दोस्तों 59 का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा आपका यण संधि। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी की तरफ। इनमें से कौन स्वर संधि का उदाहरण है? संयोग, मनोहर और नमस्कार, पवन। तो दोस्तों यहाँ पर सिक्सटी का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा आपका डी, पवन। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन है, मनोयोग का सही संधि विच्छेद है। मनोधन योग, मनधन योग, मनधन आयोग और इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों सिक्सटी वन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा आपका बी और ये है आपका विसर्ग संधि। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू है, सन्मति का सही संधि विच्छेद है। समधन मति, सम सनधनमति और सदधनमति और सतधनमति। तो दोस्तों ये आपकी है व्यंजन संधि और इसका जो सही संधि विच्छेद होगा वो आप हमें कमेंट करके बताइएगा। अगर आपको ये समझ में नहीं आता है तो व्यंजन संधि, स्वर संधि, ये सारी चीज़ें हमने पढ़ाई है और इसको एक बार आप डिटेल से ज़रूर पढ़िएगा क्योंकि इसके अपने कुछ नियम होते हैं और उन्हीं नियमों के आधार पर ये चेंज होता है। तो यहाँ पर आपको ऐसे अगर नहीं समझ में आता तो व्यंजन संधि, स्वर संधि डिटेल में ज़रूर पढ़ने की कोशिश करिए और समझने की कोशिश करिए। वहाँ पर हमने रटाया नहीं है बल्कि समझाया। अगर आप एक बार भी वीडियो देखेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा कि किस जगह पे कौन सा वर्ड चेंज होता है, कैसे चेंज होता है। ये सारी चीज़ें हम लोग जब पढ़ते थे तो हम लोग को खुद ही कोई बताने वाला नहीं होता था, लेकिन आज जब हम लोग पढ़ाते हैं तो हमें ये चीज़ क्लियर होती है कि हम कैसे पढ़ाएँ कि जिससे लोगों को समझ में आए। क्लियर? अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री की तरफ। श्रावण का सही संधि विच्छेद है। श्रवधन अण, श्रावधन अण, श्रावधन अण और श्रवधन अन। तो दोस्तों सिक्सटी थ्री का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा आपका डी, श्रवधन अन, श्रावण। अब हम देते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर। स्वर संधि के कितने भेद होते हैं? ए तीन, बी चार, सी पाँच और डी है आपका दो। तो दोस्तों यहाँ पर सिक्सटी फोर का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी, स्वर संधि के पांच भेद हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव देखें, अत्याचार का सही संधि विच्छेद है। अत्यधन आचार, अतिधन चार, अत्याधन चार, अतिधन आचार। तो दोस्तों सिक्सटी फाइव का जो सही आंसर होगा अतिधन आचार। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर यहाँ पर सिक्सटी सिक्स की तरफ। किस शब्द में उपसर्ग नहीं है? अपवाद, पराजय, प्रभाव और ओढ़ना। तो दोस्तों सिक्सटी सिक्स का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा आपका ओढ़ना में उपसर्ग नहीं है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन देखें, कनिष्ठ शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय है इष्ट, इष्ट है, इष्ट है और ष्ठ और ठ। तो दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा आपका कनिष्ठ में प्रयुक्त प्रत्यय इष्ट है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट है, निर्वाह में प्रयुक्त उपसर्ग है नी, निह, निर और निर। तो दोस्तों सिक्सटी एट का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा आपका सी, निर। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन है, कृदंत प्रत्यय किन शब्दों के साथ जुड़ते हैं? संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया। तो दोस्तों सिक्सटी नाइन का जो सही आंसर होगा कृदंत प्रत्यय क्रिया शब्दों के साथ जुड़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी, निम्नलिखित में से उपसर्ग रहित शब्द है सुयोग, विदेश, अत्यधिक और सुरेश। तो सेवेंटी का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका D, Suresh. Question number seventy one, गौशाला में कौन सा समास है? तत्पुरुष, द्वंद्व, कर्मधारय और द्विगु। तो दोस्तों यहाँ पर सेवेंटी वन का जो सही आंसर है वो आपका हो जाएगा तत्पुरुष समास। इसमें आपकी जब देखेंगे डिटेल से तो आपको सब चीज़ें समझ में आएंगी। समास भी हमने बहुत अच्छे ढंग से पढ़ाया है, उसमें आपको कहीं भी कंफ्यूजन नहीं होगा, तो ज़रूर देखिएगा। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू, यहाँ पर चक्रपाणि में कौन सा समास है? तो अव्ययीभाव समास, कर्मधारय समास, बहुव्रीहि समास, द्वंद्व समास। तो दोस्त, दोस्तों चक्रपाणि, चक्र है पाणी में जिसके, तो सेवेंटी टू का आपका ऑप्शन देख चुके हैं, अव्ययीभाव, कर्मधारय, बहुव्रीहि और द्वंद्व। तो इसमें आपका सही हो जाएगा एक ही व्यक्ति के हाथ में चक्रपाणि है, एक ही भगवान के हाथ में, तो वो पर्टिकुलर एक पर्सन के लिए बहुव्रीहि समास इंडिकेट करता है। तो यहाँ पर सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, बहुव्रीहि समास है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी थ्री है, नरोत्तम में कौन सा समास है? कर्मधारय, तत्पुरुष, अव्ययीभाव और द्वंद्व। तो दोस्तों सेवेंटी थ्री का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका बी, तत्पुरुष समास है इसमें। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर, नवग्रह में कौन सा समास है? द्विगु, तत्पुरुष, द्वंद्व और कर्मधारय। तो दोस्तों सेवेंटी फोर को अगर आप देखें तो इसमें संख्यावाचक है, तो ये आपका हो जाएगा द्विगु। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव देखें, निम्नलिखित में कौन सा शब्द देशज है? अग्नि, प्रार्थना, खेत और लोटा। तो दोस्तों सेवेंटी फाइव का आपका डी ऑप्शन सही होगा, लोटा देशज है। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स, निम्नलिखित में भाववाचक संज्ञा कौन सी है? शत्रुता, वीर, मनुष्य और गुर, गुरु। तो सेवेंटी सिक्स का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा आपका यहाँ पर ए, शत्रुता में भाववाचक संज्ञा है। क्वेश्चन नंबर इसी तरह से आपका इंग्लिश में भी पूछता है, जिस तरह से आपको हिंदी में ये सारी चीज़ें पूछ रहा है ऐसे इंग्लिश में भी पूछता है, तो इंग्लिश में भी आपको ऐसे ही बताना होता है।
क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन है, आँसू का बहुवचन क्या होगा? आँसू, आंसुएँ, आंसुओं और इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों सेवेंटी सेवन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा आपका सी, आंसुओं। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट, अव्यय के कितने भेद होते हैं? तीन, चार, पाँच, छः। तो दोस्तों सेवेंटी एट का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा आपका बी, चार। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन देखते हैं, सेना का पर्यायवाची शब्द है वृक्ष, पुष्प, अनेक और अरि। तो दोस्तों सेवेंटी नाइन का जो सही आंसर है वो हो जाएगा आपका सेना का पर्यायवाची शब्द सी, अनेक है। क्वेश्चन नंबर एट्टी है, अनिल का पर्यायवाची शब्द है चक्रवात, पावस और पवन और अनल। तो दोस्तों यहाँ पर अनिल आपका किसको कहते हैं? हवा को कहते हैं। तो यहाँ पर आपका हो जाएगा सी, पवन। अनल मतलब तो आग होती है। और क्वेश्चन नंबर एट्टी है, एट्टी वन है, धरती का पर्यायवाची शब्द है चंचला, विपुला, सरसी और अचला। तो दोस्तों एट्टी वन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा आपका डी, अचला। क्वेश्चन नंबर एट्टी टू देखें, आकाश का पर्यायवाची शब्द नहीं है, व्योम, अंबक, नभ और अनंत। तो दोस्तों एट्टी टू का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा अंबक। यहाँ पे लिखा अंबर होता है, अंबक नहीं होता। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट्टी थ्री, आम का पर्यायवाची शब्द नहीं है, अमृत फल, आम्र, रसाल, पिक। तो दोस्तों एट्टी थ्री का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा डी, पिक नहीं है। क्वेश्चन नंबर एट्टी फोर, गमन का विलोम शब्द है जाना, उतरना, आगमन और चढ़ना। तो दोस्तों एट्टी फोर का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा सी, गमन का आगमन। क्वेश्चन नंबर है एट्टी फाइव, मौन का विलोम शब्द है मुखर, मौखिक, मयंक और विकार। तो दोस्तों एट्टी फाइव का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ए, मुखर, मौन का मुखर। क्वेश्चन नंबर एट्टी सिक्स है, परोक्ष का विलोम शब्द है प्रत्यक्ष, स्थूल, द्रष्टव्य, अपरोक्ष। तो दोस्तों परोक्ष का विलोम होगा एट्टी सिक्स का ए, प्रत्यक्ष। क्वेश्चन नंबर एट्टी सेवन है, कृतज्ञ का विलोम क्या है? कठिन, कृपण, कृतधन और करुण। तो दोस्तों एट्टी सेवन का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका सी, कृतधन। कृतज्ञ का विलोम कृतधन। क्वेश्चन नंबर एट्टी एट, वह वस्तु जो नासवान हो, नश्वर, शाश्वत, अमर और अलौकिक। एट्टी एट का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका नसवान को नश्वर कहते हैं। जिस स्त्री का पति जीवित हो, कामिनी, सुभगा, सधवा और मधवा। तो दोस्तों यहाँ पर 89 का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका सी, जिस स्त्री का पति जीवित हो उसे सधवा कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 90, वह स्त्री जो अभिनय करती है, नर्तकी, नती, अभिनेत्री और नायिका। तो दोस्तों 90 का जो सही आंसर होगा होगा वो हो जाएगा आपका सी, अभिनेत्री। जो अभिनय करती है वह स्त्री क्या कहलाती है? अभिनेत्री कहलाती है, एक्ट्रेस। क्वेश्चन नंबर 91 है, थोड़ा जानने वाला, अल्पज्ञ, बहस, मूर्ख और अज्ञ। तो दोस्तों 91 का जो सही आंसर होगा वो आपका हो जाएगा ए, अल्पज्ञ।
यहाँ पर देखिए निर्देश दिए हुए हैं, दिए गए अनुच्छेद का ध्यानपूर्वक अध्ययन करें और रिक्त स्थान की पूर्ति विकल्प से चुनकर करें। समाचार पत्र आधुनिक जीवन की आवश्यकता है और आज के जीवन की महान शक्ति। समाचार पत्र जनसाधारण के विचारों की यहाँ पर 91 है। फिर करने का साधन है समाज, देश और विश्व में घटने वाली दिन प्रतिदिन की 92 का प्रमाणित वर्णन समाचार पत्र द्वारा ही मिल सकता है। यह जन जागृति का आधार है। क्लियर। यहाँ पर हम देखें, यहाँ पर 92 से 93 तक का दिया था, तो 91, 92 और तो 92, 93 में यहाँ पे हमें क्या भरना रहेगा यही बताना है। तो 92 में यहाँ पे देखें दृष्टिगत, अभिव्यक्त और प्रकट और प्रस्तुत। तो 92 का जो सही आंसर होगा आपका वो हो जाएगा आपका बी, अभिव्यक्त। क्लियर। तो देखते हैं यहाँ पे 92 की जगह पे प्रतिदिन की अभिव्यक्त का प्रमाणिक वर्णन समाचार पत्र द्वारा ही मिल सकता है। क्लियर। अब यहाँ पे 93 है आपदाओं, विपदाओं, घटनाओं और कलहों। तो दोस्तों यहाँ 93 का तो दिया नहीं है ऑप्शन। यहाँ पर एक मिनट, यहाँ पे 91 की जगह जो दिया है वो 93 होना चाहिए, क्योंकि 91 तो हम लोग देख ही चुके हैं। तो यहाँ पर है समाचार पत्र जनसाधारण के विचारों की 91 की जगह 93 होगा, करने का साधन है। तो यहाँ पर हम देखते हैं क्या है, आपदाओं, विपदाओं, घटनाओं और कलहों। तो दोस्तों यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखेंगे तो 93 का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका सी, घटनाओं। यहाँ पर आपदाओं विपदाओं से नहीं बल्कि घटनाओं से। यहाँ पर देखिए अगर ध्यान से आप मिलाएंगे तो समाचार पत्र जनसाधारण के विचारों की घटनाओं को करने का साधन है। यहाँ पर अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 94, विभावरी किस प्रकार का शब्द है? तत्सम, तद्भव, देशज और संकर। तो दोस्तों 94 का जो सही आंसर है वो हो जाएगा आपका तत्सम। क्वेश्चन नंबर 95, बहनोई शब्द का तत्सम है बहन उई, बहन पति, भगनीपति और इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों 95 का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा आपका सी, भगनीपति। क्वेश्चन नंबर 96 देखते हैं, ठन ठन गोपाल का अर्थ है कंगाल, बेकार, धनवान, समय आने पर मुकर जाना। तो दोस्तों 96 का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा आपका ए, कंगाल। ठन ठन गोपाल मतलब कंगाल। 97 है घर बसाना का अर्थ है घर बनाना, घर में रहना, विवाह करना, मदद करना। तो दोस्तों 97 का जो सही आंसर होगा घर बसाना, विवाह करना मतलब होता है।
क्वेश्चन नंबर 98 है, चरण कमल बंदो हरिराई में कौन सा अलंकार है? श्लेष, उपमा, रूपक और अतिशयोक्ति। तो दोस्तों यहाँ पर हम देखें 98 में तो ये आपका चरण कमल बंदो हरिराई जो कि आपकी रूपक अलंकार में आता है। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 99, चौपाई के प्रत्येक चरण में मात्राएं होती हैं ग्यारह, तेरह, सोलह और पंद्रह। तो दोस्तों 99 का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा आपका सी। क्वेश्चन नंबर हंड्रेड देखें, वीर रस का स्थायी भाव है रति, उत्साह, क्रोध और हास्य। तो दोस्तों रस भी हमने बहुत डिटेल में पढ़ाया, आप ज़रूर उसको देखिएगा। तो ये आपका वीर रस का जो स्थायी भाव होता है वो होता है उत्साह। इसमें हमने देखा था, इसमें जब हम पढ़ा रहे थे तो वीर तुम बढ़े चलो, धीर तुम बढ़े चलो, ये वाला उदाहरण आया था। तो एक तरह से उसमें वीरता की बातें बताई जाती हैं, किस तरह से लोगों को प्रेरणा प्रेरणा प्रदान की जाती है अपने जो कर्तव्य पथ पर उस पर आगे बढ़ने के लिए। तो दोस्तों आज के लिए आपके 50 क्वेश्चन कंप्लीट हुए, 51 से लेकर 100 तक के। तो इस क्वेश्चन में आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही अपना इसी तरह से मेहनत जारी रखिए, अपना ध्यान रखिए, अपनों का ध्यान रखिए। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को प्रेस कर दीजिएगा और वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा। और कमेंट के माध्यम से हमें ज़रूर बताइए कि हमारा ये प्रयास आपको कैसा लग रहा है। साथ ही हमसे जुड़ने के लिए थैंक यू सो मच. जय हिंद।